आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सवाल यह है बेटा कि अनाहत एक आठ साल की लड़की है जिसने अभी अभी तैरना शुरू किया था। एक बार जब वह स्विमिंग पूल में थी, तब उसने पाया कि उसकी कान की बाली पानी में गिर गई है और उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि उसकी कान की बाली ज़्यादा गहराई में नहीं गई है। तो इसलिए उसने स्विमिंग पूल में आगे जाना शुरू कर दिया ताकि अपनी कान की बाली को पा सके। तो उसको तैराकी सिखाने वाला उसकी गतिविधियों को देख रहा था, उसने अनाहत को आगे जाने की आज्ञा नहीं दी और उसे स्विमिंग पूल से बाहर खींच लिया। ठीक है? तो तैराकी सिखाने वाले के इस घटनाक्रम में किन मूल्य उद्देश्यों को, यानी कि किन गुणों को दर्शाया गया है, ये हमसे पूछा गया है। तो ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले तो वो जो तैराकी कराने वाला था, वो कैसा था बेटा? वो एकदम से जागरूक था, उसके दिमाग की जागरूकता के बारे में बताया गया था, है ना? दिमाग की जागरूकता, जैसे ही उसको पता चला कि वो लड़की गहराई की तरफ़ में जा रही है, वैसे ही उसने फटाफट से उसको रोका और कहीं उसके साथ में कुछ गलत ना हो जाए, डूब ना जाए। दूसरा क्या है बेटा? दूसरा ये है कि उसे अपने काम का या कर्तव्य का ज्ञान था, है ना? काम या कर्तव्य का ज्ञान था, तभी जाकर के उसने ऐसा किया, कर्तव्य का ज्ञान, उसने उसको आगे नहीं जाने दिया। ठीक है बेटा? तीसरे नंबर पर जो पॉइंट आ जाता है वो ये था कि उसे उसकी चिंता भी थी, ठीक है? यानी कि बच्चों की सुरक्षा की चिंता भी थी कि कहीं उसको कुछ हो ना जाए गहराई में जाने पर, बच्चों के सुरक्षा की चिंता, है ना? सुरक्षा की चिंता भी थी, ठीक है? और साथ ही साथ एक और जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी वो ये थी बेटा कि समय के रहते वो क्रियाशील था, है ना? समय रहते समय रहते क्रियाशील होना, ठीक है? क्रियाशील होना, यानी कि जैसे ही वो जाने वाली थी वैसे ही उसने एंड टाइम पर आकर के उसको रोक दिया और बाहर खींच लिया। तो ये इसके उत्तर हो जाएँगे। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।